हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel classes for you पे। दोस्तों, ऑक्सफोर्ड कॉलेज ऑफ एजुकेशन में टीचिंग और नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती निकली है। दोस्तों, ये कॉलेज हरियाणा के गुरुग्राम जिले के खेड़ा खुर्रमपुर में स्थित है। आज मैं आपको इस वैकेंसी का एप्लीकेशन फॉर्म भी डाउनलोड करके दिखाऊंगा, क्योंकि जो पिछली वीडियोस मैंने बनाई थी उनका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने में कई सारे कैंडिडेट्स को प्रॉब्लम आई थी। मेरे पास मैसेज और कमेंट भी आए थे कि एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड नहीं हो पा रहे हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म भी डाउनलोड करके दिखाऊंगा। अब हम इस वैकेंसी की डिटेल्स देख लेते हैं। तो दोस्तों, the Tribune English, Dainik Tribune Hindi, Amar Ujala Hindi के 12 जुलाई 2022 के न्यूज़पेपर में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। इस वैकेंसी की सारी डिटेल्स हम जान लेते हैं। दोस्तों, ऑक्सफोर्ड कॉलेज ऑफ एजुकेशन में जो ये वैकेंसी निकली है उसका ही नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तीनों न्यूज़पेपर पर जो मैंने अभी आपको नाम बताए थे पीछे, उनमें आपको ये 12 जुलाई 2022 के न्यूज़पेपर में देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, ये वैकेंसी जो निकली है ये रेगुलर बेसिस पे निकली है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वैकेंसी नहीं निकली है। इसमें जो टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी निकली है बीएड के लिए, उसके बारे में पहले हम बात कर लेते हैं। उसके बाद हम नॉन टीचिंग स्टाफ और एमएड कोर्स के लिए बीच में वैकेंसी निकली है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, इसमें जो बीएड के लिए टीचिंग स्टाफ है उसमें प्रिंसिपल की एक vacancy, assistant professor in prospective in education की चार vacancy, assistant professor in pedagogy subjects यानी कि शिक्षा शास्त्र की इसमें हिंदी की एक वैकेंसी, मैथमेटिक्स की एक, बायोलॉजिकल साइंस की एक, फिजिकल साइंस की एक वैकेंसी, कंप्यूटर साइंस की एक vacancy, health and physical education की इसमें एक वैकेंसी, फाइन आर्ट्स की एक, परफॉर्मिंग आर्ट्स, म्यूजिक, डांस और थिएटर इसके बीच में एक वैकेंसी निकली हुई है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें टीचिंग स्टाफ और एमएड कोर्स के लिए। इसमें प्रोफेसर की दो वैकेंसी निकली है, एसोसिएट प्रोफेसर की दो वैकेंसी और असिस्टेंट प्रोफेसर की इसमें छः वैकेंसी निकली हुई है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी के बारे में। तो दोस्तों, इसमें लाइब्रेरियन की एक वैकेंसी निकली है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की एक vacancy, office assistant cum accountant की इसमें एक वैकेंसी निकली है, टेक्निकल असिस्टेंट की दो वैकेंसी, लेबोरेटरी अटेंडेंट की एक वैकेंसी, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की इसमें एक वैकेंसी निकली है, लाइब्रेरी अटेंडेंट की एक वैकेंसी, क्लर्क कम टाइपिस्ट की इसमें एक वैकेंसी निकली है, स्टोर कीपर की इसमें एक वैकेंसी, पीएन की एक वैकेंसी इसमें निकली है। कुल मिला के दोस्तों, इसमें 27 यानी कि 27 पदों पे भर्ती होनी है। इसकी जो लास्ट डेट है उसके बारे में, इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए 12 जुलाई 2022 से एप्लीकेशन फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए थे और इसकी लास्ट डेट है 2 अगस्त 2022। 2 अगस्त 2022 तक ही आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात करें तो इसमें किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं लगेगी। अब अब बात कर लेते हैं हम इसमें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो दोस्तों, इसमें आपको कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा, सिर्फ इंटरव्यू और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर इसमें आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इसमें कि आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो। तो दोस्तों, इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए इन्होंने इसकी ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दी गई है www.oxfordg.com इस वेबसाइट पर जाके आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर लेना है। एक बार मैं आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। आपको अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। मैं यहाँ पे अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। इसमें आपको टाइप कर देना है www.oxfordg.com। ये कॉलेज की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। दोस्तों कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। यहाँ पे आपको जो ये लाइन नीचे चल रही है advertisement regarding requirement of teaching and non teaching staff, ये दोस्तों इस पर क्लिक करते ही आप इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और अब आपको लेकिन इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना है तो उसके लिए आपको जो ये नीचे लाइन चल रही है इस पर ही एप्लीकेशन फॉर्म इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही दोस्तों इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। Oxford college of education Farrukhnagar जो कि गुरुग्राम में स्थित है, इसका ये एप्लीकेशन फॉर्म है। दोस्तों इसमें जो ये वैकेंसी निकली है ये तीन पेज का इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, ये आपको डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके इसका एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल पर मैंने ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म अपलोड कर दिया है, डाल दिया है। और दोस्तों फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए, आपसे डाउनलोड नहीं हो पा रहा, तो आप डायरेक्टली, मैंने वीडियो में अपना व्हाट्सएप नंबर दे रखा है पर्सनल, आप उस पर मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपके पास ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर दूंगा। अब हम चलते हैं वापस से इसके नोटिफिकेशन के ऊपर। एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको अपना पूरा एप्लीकेशन फॉर्म भर लेना। तीन पेज का आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, वो पूरा भरने के बाद आपके जितने भी क्वालिफिकेशन के डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच कर देने हैं। और अगर आपके पास कोई कोई भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस लेटर है तो आप वो अटैच कर दीजिएगा, नहीं है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं। इसमें फ्रेशर की भी इसमें फ्रेशर के लिए भी वैकेंसी निकली हुई हैं। तो दोस्तों सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अटैच कर करने के बाद एक लिफाफे के अंदर आप डाल देना। उस लिफाफे के ऊपर आपको लिख देना है application for the post of dash. जिस भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस वैकेंसी का नाम वहाँ पे आपको लिख देना है और फिर अपना एड्रेस और फिर नीचे लिख देना है जहाँ पे आपको ये अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है। ये आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म दो जगह पे सेंड करना पड़ेगा, एक तो आपको कॉलेज एड्रेस और एक MDU के DCDC department पे। जो कॉलेज का एड्रेस है वो है the president of the Oxford college of education, Khera Khurrampur, Gurugram, HR one double two five zero six. एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको कॉलेज के इस एड्रेस पे सेंड कर देना जो मैंने अभी आपको बताया, और दूसरा आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना है MDU के DCDC department में। इसकी फुल फॉर्म है dean college development development council, MD university Rohtak, Maharshi Dayanand university Rohtak. तो दोस्तों अप्लाई करते वक्त आप ध्यान रखिएगा कि ये दो जगह आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना पड़ेगा, एक तो कॉलेज के एड्रेस पे और एक आपको dean college development council Maharshi Dayanand university Rohtak, इन दो जगह पे आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड करना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ एक जगह ही अपना एप्लीकेशन फॉर्म सेंड कर देते हो तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, इसलिए आप दोनों जगह ही इसका एप्लीकेशन फॉर्म सेंड जरूर कीजिएगा।
दोस्तों, आज की वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स में इसे शेयर जरूर कीजिएगा और हरियाणा राज्य की ऐसी ही जॉब से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।